या hello hi friends, Amit collection factory store के इस चैनल में आपका स्वागत है। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आपको मेरा पहले का फ्रॉड और स्कैम वाला कोई सीरीज़ याद होगा तो उसमें हमने एक जिक्र किया था कि जब हम शॉप में नहीं रहते हैं तो कोई डिजिटल टाइप से मतलब ऑनलाइन पेमेंट करेगा और वो फेक स्क्रीनशॉट दिखा देगा, ठीक है। और फिर बाद में आप उस पैसा का आने का उम्मीद करोगे और वो कभी आएगा नहीं, क्योंकि वो उस तरह का वो जानबूझकर और वो फ्रॉड किया जाता है। तो जब मैं शॉप में रहता हूँ तो वो तो फिर मैं मैसेज चेक कर लिया या फिर आप ऐप्स खोलकर डायरेक्ट चेक कर लिए, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम तब हो जाता है ना जब आप शॉप में ना हो और आप क्यूआर कोड लगा दिए हो, तो जो बैठ रहा हो शॉप में तो उसे नहीं, उसके पास तो मैसेज आता नहीं है, ठीक है, तो उसे पता नहीं होता है। और स्क्रीनशॉट का क्या है दोस्तों, वो तो कोई भी फेक दिखा सकता है, ठीक है। तो उसका पहले मैं तो गूगल पे यूज़ करता था, मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है, देखिए इस तरह का, ठीक है। लेकिन और इसमें मुझे सबसे बेटर ये लगता था कि इसका मुझे एनालिटिक्स इतने अच्छे रिपोर्ट्स तैयार करके देते थे कि आपका ये पिछले महीना का ट्रांजैक्शन कैसा था, आ, पिछले का महीने में आपका ये सेल बढ़ा है घटा है, आ, आपका जो पुराने कस्टमर जो थे रिपीटेड कस्टमर वो कितने आए हैं, आ, उनका वो एवरेज कितना परचेसिंग अमाउंट है, ठीक है। बहुत सारा तरह का मुझे रिपोर्ट जो कि मेरे बिजनेस ग्रो करने में बहुत हेल्प करता है, ठीक है। तो इसलिए मैं स्विच करना नहीं चाहता था। लेकिन फिर वही है कि मैं जैसे मेरा बिजनेस बढ़ता है तो मैं ज़्यादा बाहर ही रह, रहता हूँ, शॉप में उतना टाइम नहीं दे पाता हूँ। तो और ये सब कुछ जो भी क्यूआर कोड ये सब है तो ये आ, मेरे फ़ोन से ही किया गया है। अब आप कोई सॉल्यूशन भी बोल सकते हो कि नहीं, जो शॉप में डायरेक्ट रेगुलर बैठ रहा है तो उसका ही मोबाइल में ऐसा कर दो। फिर भी क्या होता है कि आप दूसरे मोबाइल में भी करोगे और अगर वो मान लो वो बंदा बाहर किसी काम से गया हुआ है तो वो पता नहीं चल पाता है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन मैंने इस बार अभी निकाला है, आ, ये paytm sound box लाकर, ठीक है। और ये आप देख सकते हो, ठीक है। ऐसे तो मुझे इसका तीन प्लान बताया गया था, एक three ninety, two ninety nine, sorry two ninety nine rupees का, और उसमें है कि एक सौ पच्चीस रुपये मुझे हर महीना देना पड़ेगा, ठीक है। वो सिम चार्ज और ये सब रेंटल चार्ज हो गया। और एक मुझे बताया गया था उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये अगर मैं पे कर देता हूँ वन टाइम तो वो मुझे हमेशा के लिए लाइफ टाइम फ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको मैं तो जो मैं प्लान अभी लिया हूँ दो सौ निन्यानवे का लिया हूँ, लेकिन उसको उन्नीस सौ निन्यानवे में कन्वर्ट करवा लूँगा बाद में फर्दर। आ, पहले मैं इसका देख लेता हूँ कैसा फीडबैक है, आ, कैसा ये अभी काम करता है, ठीक है। और इसके साथ मुझे दिया गया है चार्जर दिया गया है, ठीक है। और इसके साथ मुझे फिर बहुत सारा कुछ कुछ ये स्टिकर्स दिया हुआ है एक्स्ट्रा में, ठीक है। और ये मैनुअल दिया गया है मुझे, जो कि ये सब। और फिर इसके बाद आप बैक पोर्शन में देख सकते हो पूरा ये बटन भी दिया गया है, ठीक है। और ये चार्जर साथ में दिया गया है। और ये आप बॉक्स देख सकते हो, इसी बॉक्स में आया था। इसमें मेन आपको दो सिम का ऑप्शन रहता है, एक हो गया एयरटेल और एक हो गया आपका वोडा आइडिया। तो आपके एरिया में जो भी अच्छा नेटवर्क हो उसी का सिम लगवा लीजिएगा, ठीक है। वो दोनों ऑप्शनल होता है, उसमें से कोई भी आप सिम अपनी मर्ज़ी से आप करवा सकते हो। और इसमें फ़ायदा ये है कि आपको जैसे भी कोई भी पेमेंट करते हैं, ठीक है, तो आपको ये साउंड बार में इतना लाउडली ये बोलता है कि आप क्लियरली सुन सकते हो कि हाँ वो अगर पेमेंट सक्सेसफुल रहा तो ही वो आपको आवाज़ में ये साउंड करेगा। और दूसरी चीज़ फिर ऐप्स में भी आपका नोटिफिकेशन में डायरेक्ट जैसे नॉर्मल पहले आता था वैसे आ जाएगा, ठीक है। और अगर आप फिर है शॉप में और आप नहीं सुन पाए हो ध्यान से, तो आप उसको रिपीटेड फिर से रिपीट करके सुन सकते हो। एक चीज़ और फ़ायदा है कि ऐसा नहीं है, बहुत कोई बोलते हैं कि नहीं लाइट से चलता है या कुछ भी, ऐसा नहीं है। आप इसको चार्ज लगा दो और चार्ज में लगाने के बाद आप इसको कहीं भी, अगर मान लीजिए अभी तो आप देख रहे हो कि अगर आप बाहर में कहीं पे आप सब्जी खरीद रहे हो, फ्रूट्स खरीद रहे हो, तो वहाँ पे भी ये सब लगा हुआ आजकल मिल रहा है, क्योंकि उन लोगों के साथ ज़्यादा फ्रॉड होता है इस तरह का, ठीक है। उन लोग पढ़े लिखे नहीं होते हैं और सामने में फेक स्क्रीनशॉट दिखा देते हैं और वो सोचते हैं कि हाँ ये पेमेंट चला गया होगा, तो उन लोगों के लिए ज़्यादा यूज़फुल है, ठीक है। तो अगर आप नहीं भी हैं, बाहर में भी हैं मार्केटिंग के पर्पज़ से या कुछ भी अपना पर्सनल काम से, और शॉप में आप अगर आप ये Sound box लगा दिए हो, ठीक है, तो जब भी कोई ऑनलाइन पेमेंट करता है तो ये लाउडली ये बता देगा। यहाँ पे एक कैच है कि अगर आपको नहीं सुनाई देता है और कोई अगर कस्टमर क्लेम करता है, ठीक है, कि नहीं वो पेमेंट चला गया है, कर दिए हैं, ठीक है, तो उस तरह का क्लेम को आपको नहीं मानना है, ठीक है। अ, अगर वो ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल रहेगा तो ये Sound box में ज़रूर आपका आवाज़ आएगा, ठीक है। और ऐसा भी होता है कि बहुत कोई नेटवर्क के चलते या कुछ के चलते और ट्रांजैक्शन वो तो कर देता है, लेकिन बीच में वो ट्रांजैक्शन फंस जाता है, तो वो सब ट्रांजैक्शन को आपको नहीं मानना है जब तक वो क्लियर ना हो, Sound box में ना आए, ठीक है, तब तक आपको नहीं मानिएगा। तो ठीक है, तो ये तो हमारा ये सॉल्यूशन जो हमारे शॉप में जो प्रॉब्लम आ रहा था ऑनलाइन फेक और स्कैम जो हो रहा था, तो इसका तो सॉल्यूशन हमने निकाल दिया है। और इस तरह का कुछ भी अगर हम शॉप में नया कुछ मंगवाते हैं, ठीक है, तो उसका भी वीडियो मैं आपको ज़रूर अपडेट कर दूंगा। Thank you.